मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय इस बार नवीनतम घटनाक्रम से संबंधित एक ऐसे विषय को लेकर के आया हूँ जो वर्तमान में अत्यंत महत्वपूर्ण विषय हो चुका है कि जब पार्टी में दो फार हो जाए, जब पार्टी दो भागों में टूट जाए, विलग हो जाए, तो फिर किसकी भूमिका हो जाती है यह तय करने के लिए कि कौन पार्टी ओरिजिनल है या कौन पार्टी, मान लीजिए कि किसको मूल माना जाए और किसको अलग माना जाए, किसको फिर अलग सिंबल दिया जाए, अलग उसको माना जाए। यहाँ पर तीन बातें महत्वपूर्ण है। यहाँ तीन बातें महत्वपूर्ण है कि क्या संवैधानिक प्रावधान क्या है, इसमें किन किन एजेंसी की भूमिका होती है और फिर व्यवहार में क्या चलता है। ये तीन बातें हैं। हाल फ़िलहाल में आपने देखा होगा कि लोजपा में दो फाड़ हो गई है। दिक्कत क्या होता है कि यहाँ पर दो फाड़ होने के बाद एक गुट ये कहता है जो दूसरा गुट से मैं ज़्यादा महत्वपूर्ण हूँ और दूसरा गुट ये कहता है जो पहले गुट से मैं ज़्यादा महत्वपूर्ण हूँ, मेरी दल ओरिजिनल और दूसरे का दल को यह बतलाया जाता है कि ये सही नहीं है। अब यहाँ पर विषय ये उठता है कि दल बदल विधेयक अलग चीज़ है और पार्टी का टूटना दो फाड़ होना अलग चीज़ है। इस विषय पर भी ध्यान रखिए। दल बदल विधेयक ये ऑलरेडी आ चुका है। भारतीय संविधान में बावनवा संविधान संशोधन ही दल बदल विधेयक के रूप में आ चुका है। बावनवा संविधान संशोधन किया जा चुका है और भारतीय संविधान के दसवें अनुसूची में भी इससे संबंधित दल बदल विधेयक से संबंधित या दल विधेयक से संबंधित प्रावधान किए हुए हैं। दल बदल अलग चीज़ है। यदि किसी दल के एक तिहाई से अधिक सदस्य टूट करके अलग होते हैं और वो कहते हैं जब मुझे अलग दल के रूप में मान्यता दिया जाए तो फिर वो प्रश्न अलग होता है। लेकिन यदि एक ही दल में दो फार हो जाए, एक ही दल में कुछ मेंबर इधर कुछ मेंबर उधर, तो तीन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। सबसे महत्वपूर्ण भूमिका चुनाव आयोग का, इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय की तो महत्वपूर्ण भूमिका है ही है ही, और लोकसभा अध्यक्ष, ये तीन महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सबकी अपनी अपनी भूमिका है। यहाँ पर चुनाव आयोग की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या हो जाती है कि चुनाव आयोग के पास यह रहता है कि किस पार्टी का क्या सिंबल दिया जाए, किस पार्टी को कौन सी सिंबल दिया जाए। तो चुनाव आयोग के पास जब यह बात आती है तो चुनाव आयोग सबसे पहले यह देखती है कि ये जो दो धारा हुआ है तो किसके पास अधिक मेंबर, किसके पास अधिक सांसद, किसके पास अधिक विधायक, किसके पास अधिक शक्ति है मेंबर के रूप में, तो उसको वो उसको वो वास्तविक मूल पार्टी मानने की परंपरा सी है। अब यहाँ पर एक और बात उठता है कि फिर विभाजन कैसे हुई, ना हुई, वो चुनाव आयोग नहीं देखती है। वो सिर्फ़ ये देखती है कि मेंबर्स का स्ट्रेंथ किसके पास क्या है और वही फिर सिंबल अलॉट कर देती है और वही फिर उसको नाम का भी कि कौन पार्टी मूल मानी जाएगी, ये उनके अधिकार क्षेत्र में आता है। लेकिन अब सर्वोच्च न्यायालय में बात कहाँ पहुँचती है कि हर पार्टी जब पार्टी बनाई जाती है, चाहे राज्य स्तरीय पार्टी हो कि राष्ट्रीय स्तरीय पार्टी हो, ये तो फैसला देना है चुनाव आयोग का। लेकिन जब भी कोई राजनीतिक पार्टी बनती है तो उसका एक संविधान सुपुर्द करना पड़ता है चुनाव आयोग को, और वो संविधान में सारे बातों को तत्परक उल्लेख होता है। तो उसमें उल्लेख होता है तो सर्वोच्च न्यायालय में वाद दायर कर दिया जाता है कभी कभी कि इस टूट फूट की गई है, इसमें विभाजन किया गया है, इसमें सही प्रक्रिया नहीं लगाई गई है। ये विभाजन ही असंवैधानिक है, ये विभाजन ही गलत है। सर्वोच्च न्यायालय यहाँ देखती है, जब पार्टी में जो विभाजन हुआ, पार्टी में जो अलग अलग गुट बने, पार्टी के जो सदस्य में दो फाड़ हुआ, ये विभाजन क्या पार्टी के जो संवैधानिक व्यवस्था है उसके अनुकूल हुआ है कि ना? पार्टी में नहीं, बल्कि एक प्रैक्टिसेस की व्यवस्था सर्वोच्च न्यायालय की अपने भी सोच है, अपनी भी उसकी गरिमा है, अपनी भी उसकी मान्यता है, अपनी भी उसके पूर्व के बहुत सारे पार्टी का जो विभाजन का अनुभव होता है, तो उन सब के उन, उन सब के कहीं विपरीत तो होकर के नहीं गई है, कहीं इसमें गलत तरह का तो व्यवहार नहीं हुआ है, कहीं इसमें जिसको कहते हैं कि इम्फेयर प्रैक्टिसेस तो नहीं हुए हैं, अनफेयर प्रैक्टिसेस तो नहीं हुए हैं, ये देखने की बात होती है। तो सर्वोच्च न्यायालय का दिया गया फैसला अंतिम फैसला होता है, और जानते हैं सर्वोच्च न्यायालय का फैसला प्रत्येक को, चाहे राजनीतिक संगठन हो, पार्टी हो, चाहे व्यक्ति हो, चाहे कोई हो, उसको मानने को तो बाध्य है ही। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय आमतौर पर इसमें हस्तक्षेप नहीं करती है कि किसको मूल सिंबल मिल, मिले, किसको कौन सा सिंबल मिले, ये सब चुनाव आयोग का विषय है। तो अब तीसरा होता है कि एक महत्वपूर्ण भूमिका वो है लोकसभा अध्यक्ष का। आमतौर पर जब पार्टी में विभाजन होता है और सदन जब चलता है तो उस स्थिति में लोकसभा अध्यक्ष को यह मान्यता देना पड़ता है या उससे पूर्व ही उसके पास एक लिखित प्राय दोनों गुट भेजते हैं, जब मैं ओरिजिनल हूँ और इस इस दल का नेता के रूप में मुझे मान्यता दिया जाए और मुझे जब कभी भी बोलने का मौका पा, पार्टी के तहत स्तर पर दिया जाता है तो उसमें उस दल का नेता उसको ही माना जाए। अब लोकसभा अध्यक्ष के पास ये एक वैचारिक भूमिका होती है, ये उनका स्वविवेक का निर्णय होता है कि वो किस दल के नेता उनको मानते हैं। हालाँकि तब तक चुनाव आयोग यदि सर्वोच्च न्यायालय का कोई स्पष्ट स्पष्ट कोई निर्देश चला आता है तो उनको एक सुविधा होती है। लेकिन यदि सदन चल रहा है तो किसको बोलने का अवसर दिया जाए, किनको पार्टी का मूल नेता माना जाए और उसके बाद बैठने उठने की व्यवस्था, ये सब सब लोकसभा अध्यक्ष का विवेकाधिकार है। और चूँकि लोकसभा अध्यक्ष भी बहुत ही शक्तिशाली पद होता है भारतीय संविधान के अनुसार तो कुल मिलाकर के जब पार्टी की दो फार होती है तो तीन की भूमिका, प्रथम चुनाव आयोग तो प्रथम चुनाव आयोग, दूसरा हो गया सर्वोच्च न्यायालय, माननीय सर्वोच्च न्यायालय, और तीसरा लोकसभा अध्यक्ष की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। इन लोगों को विवेकपूर्ण फैसला लेना पड़ता है और इस तरह की कभी कभी अपर्याय घटना हो जाती है जब पार्टी में दो फार हो जाते हैं, पार्टी के कुछ मेंबर इधर कुछ मेंबर उधर हो जाते हैं, तो ये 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 इसको भी झेलना पड़ता है। और ये तीनों एजेंसी जो जो चुनाव आयोग हो, चाहे सर्वोच्च न्यायालय हो, माननीय सर्वोच्च न्यायालय हो या लोकसभा अध्यक्ष हो, अच्छा ढंग से भारत में जो लोकतंत्र की परंपरा है उसको अच्छे ढंग से इसको निपटते हुए हैं। और भारत का लोकतंत्र इस मामले में अनुभवी और समृद्ध है और हर घटनाक्रम को भी इसको सही ढंग से इस इसका पटाक्षेप भी कर देता है। तो मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI इस संदर्भ में इतना ही आपको जानकारी दे रहा हूं। जय बिहार, जय भारत।